पंजाब हुकुमत ने वियोरोकरेसी में बड़े पैमाने पर उखाड पिछाड कर दी तमाम असला के डेप्टी कमिशनर तब्दील कर दिया गया डेप्टी कमिशनर लाहॉर कैप्टन रिटार्ड अन्वारूलग का तबादला कर दिया गया इमरान कुरेशी को डेप्टी कमिशनर लाहॉर तायूनात कर दिया गया इमरान कुरेशी को डारेक्टर लाहॉर रिंग रोड अथर्टी लगा दिया गया रिजवान नजीर को डेप्टी सेकरटरी महकमाफूर तायूनात कर दिया गया पंजाब पुलीस में भी बड़े पेमाने पर उखाड पचार चाटिस जजला के डेपियो तब्दील कर दिये गए डियाई जिसल फिकार हमीद को सिसी पियो लाहूर तायोनात कर दिया गया वकास नजीर डियाई जी आपरेशन तायोनात इनाम वहीद डियाई जी इन्वेस्टिगेशन तायोनात वसीम हमद सियाल आरपियो मुलतान सुहिल ताजेक आरपियो बहावलपूर तायोनात कर दिये गए पंजाब अस्मबली के स्पीकर हाउस में पुर इस्रार आतिश जदगी कुर्सियों, वेट्समेट, फरनेचर और दीगर सामान जलकर राक, आग से दिवारों और छट को भी शदीद नुक्सान पहुँचा दोपहर को लगने वाली आग पर रेस्क्यू ने एक घंटे की कोशिशों से काबू पाया चीफ सेक्यरिटी आफिसर की दर्खास पर थाना रेस कोस में रेपोर्ट दर्च स्पीकर हाउस पर ताहाल साबक स्पीकर राना महमद अकबाल अकबजार आना अकबाल ने सरकारी गाड़ी भी दो रोज कब वापिस की स्पीकर हाउस साबिक स्पीकर के तीन बेटों के जिरे इस्तेमाल है स्पीकर हाउस लेसको के पंद्रालाग रूपे बिल का भी ना देंदा नए स्पीकर चौदरी पर वेजिलाही का इंतखाद 16 अगस्त को हो गया था साबिक स्पीकर ने रहाइश शगाह ना छोड़ी मौलाना फजरुरामान की ग्रैंड उपोजिशन की तश्कील के लिए कोशिशें थेज जाती उम्रा में साबिक वजरियाजम नवाज श्रीफ से दो घंचे तवील मुलाकात नवाजचरीफ ने अपीसि में शरकत से इंकार कर दिया मुस् scientist का वफ्द all parties conference में शल्ट करेगा नवाजचरीफ से मुलाकात में अपीसि पर इतिफाक 희्राय पाया गया रुपे की कदर कम होने से महंगाई में बेताहशा एझाव़ा हो चुका इसराइली त्यारा पाकिस्तान आने की आधी तस्दीक आमान ने कर दी पहले ही कहा था कि इमरान खान के आने से यहुदी लौबी मतहर्रिक होगी मौलाना फजल रह्मान की क्रीम पाक में मीडिया से गुटबू बोले सूथ की लानत खत्म के बगएर मुलक तरकी नहीं कर सकता अब्दुललीम कान ने मौलाना फजल रह्मान को बी जमालों का करदार करार दे दिया पहले नवाज शरीफ अब जर्दारी सब चोरों को साथ मिला रहे हैं इहतजाज दिल गुर्दे का काम है आपोजिशन महाल अचा रखने के लिए तावन करें आशियाना हाॉसिंग स्कैंजल नैप का शहवाज शरीफ के मजीद रिमांड लेने का फैसला शहवाज शरीफ को कल इहतसाब अदालत पेश किया जाएगा शहवाज शरीफ का जिसमाने रिमांड 30 अक्तूबर को खत्म होना था शहवाज शरीफ का एक रोजार रहदारी रिमांड भी लिया जाएगा आपोजिशन लीडर को असम्बली जलास में शर्कत के लिए शरीफ के इस्लामबाद ले जाने की तैयारी मकमल खुसूसी त्यारे का इंतिजाम कर लिया गया पैसे खाने के लिए पटवार खाने बना गया बताएं ये पटवार खाने की सहसित से काम कर रहे हैं चीफ जेस्टिस के रिमांक्स अदालत को मुत्माइन ना करने पर चीफ सेटिल्मेंट कमिशनर असलम हयात की सरजनिश एडिशनल डेप्टि कमिशनर को तलब कर लिया जाल साजी से जमीन हत्याने वारा पटवारी सुप्रीम कोट से गिरिफतार इडन हाउसिंग सोसाइटी के सेंक्ड़ो मतासरीन का सुप्रीम कोट रिजिस्ट्री लाहॉर के बाहर इहतजाज प्लाट ना मिलने पर इंतजामिय के खिलाप नारिबाजी चीफ जस्ट्री से नोटिस लेने की अपील गंज बख्ष फैज आलम मजहरे नूरे खुदा सेद अली बिन उस्मान अलहजवेरी अलमरूफ हजरत दाता गंज बख्ष का उर्श मुबारिक चीफ जस्टिस सुप्रिम कोर्ट साखिम निसार ने मजहर पर चादर पोशी करके तीन रोज़ा तक्रिबात का आगास किया पाकिस्तान आज टेक आफ कर रहा है बहुत जल तरकी की मनाजल तै कर लेंगे डेम की तामीर जनवरी में शुरू हो जाएगी चीफ जस्टिस की दाता दर्वार पर मीडिया से गुफटगू दर्वार इंतिजामिया ने चीफ जस्टिस को किताबों का तुफ़ा दिया लोगों ने फंड्स के लिए अतियाद दिये जाहरीन की बड़ी तादाद की दाता दर्वार पर आमद अकीदत मंदों की जोल पर धमाल दूद की सबीले लग गई सुबाई वजीर अवकाफ सेद सेद अलहसन ने फ्तिता किया लंगर का भी वसी इंतिजाम सुबाई वजीर मियासलम अकबाल और मुशीर वजीर आला और उन चौदरी की दाता दर्मार आमद मुस्तिफाई लंगर खाने का फ्तिता किया हजरत दाता गंज बख्ष के 975 में उर्स के लिए सेक्यरूटी के सक्त इंजमाद दाता दर्मार जाने वाले तमाम रास्ते कंटेनर्स लगा कर बन सीसी टीवी कैमरो से निगरानी तीन हजार पुली से हिलकार ड्यूटी देंगे फजाई निगरानी भी होगी जाहरीन को मुकमल तलाशी और वाक त्रू गेट से गुजरने के बाद दर्मार में जाने के अजाज़त पंजाब फ्रोड अथर्टी के अमले की भी ड्यूटियां जाहरीन के लिए लगाए गई गई सबीने और लंगर का मौई अब्दुललीम खान का अपनी जेब से दाता दर्बार में मसाफिर खाना बनाने का अईलान कहते हैं मजार पर आने वाले तीन सो जाहरीन को रहाईश और खाना अफ्री दिया जाएगा शेहर में दीगर मुखावाद पर भी लडिये के ताव उन से चार मसाफिर खाने बनाएंगे मनसूबे पर जल्द जल्द काम शुरू किया जाएगा खाफ लीग और पीबल्स पारडी के दर्मयान राबते डप्टी चेर्मेंट सैनेट की चौदरी शुजाद हुसेन और परवेज लाही से मुलकात मुलकी सियासी सुर्थ चाहल पर तबादले ख्यार मुलकी तारिक में पहरी बार शाम को फैमिली अदालते लगेंगी चीट जिस्टिस आई कोट अन्वारुलक का शाम के अवकात में भी अदालते लगाने का फैसला तीन नवंबर को इक्तिता करेंगे बच्चों से मुतालिक केसिस की समात की जाएंगे बिजली चोरों के खिलाफ घेरा तंग टास्क फोर्स मुताहर रेक बिजली चोरों के साथ नादे हंदगान से भी रिकवरी की जाएगी इंडस्टिय और बड़े कमर्शल सार्फीन के मीटर चेक किये जाएंगे केनाल रोट पर सर्याम हुआई फारिंग करने वारा मुल्जम गिरिफ्तार मुल्जम आतिफ से 9mm पिस्तॉल और मुतादित गोलिया बरामद मुल्जम अंसूरा का रहाशी है ठाना हंजरवाल में मुकदम दर्ज, F.P. सदर, माजजफर चोरी करना मगर माल रोट पर नहीं मुवजफर पहले शेहरियों के हत्ते चड़ा फिर पुलीस एहलकार ने हाथ साफ कि शेहरी की गाड़ी से मुवाइल फोन चुराना महंगा पड़ गया अलीट फोर्स के हलकारों के मुल्जिम पर तशद्द की विडियो लाहॉर निउस पर बाग गुल बेगम मजञ के रहाशी घरों के मस्मारी के खिलाफ सराफा इस तजाज मुझारी ने टायर जलाकर रोट कुल वॉक किये रखा रेजिस्ट्री शुदा मकानों के मस्मार किया जा रहा है मुझारीन का इल्जाम तजावजात माफिया का तोड़ मुश्किल टक्साली ओवर हेड ब्रिज को भी ना बख्षा गया दरियां बिचा कर कारवार शुरू कर दिया पुरानी जूतियां शेर उशारी की खितामें और दीगर अशिया की फ्रोग जारी शेहरियों का पुल से गुजरना महाल इंतजामिया खामोश गायदिया आजम ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नमेंट दूसरे कौर्टर फाइनल में हभी बेंक ने सुई सदरिंगास की टीम को शेकस्त दे दी सीनियर कौमेक रिक्टर भी डुमेस्टिक टूर्नमेंट में आक्शन में नज़रा है बच्चों और बड़ों के गवर्नर हाउस में सेर के मज़े स्कूलों के तल्बा भी सेर सपाचे के लिए पहुंच गए शेटल सर्विस के जरिये सेर गवर्नर हाउस को अवाम के लिए खोले हुए छे हफ़ते गुजर गए गवर्नर हाउस पहली बार 23 सितंबर को खोला गया सुख चैन क्लब में सजा परिंदों का मकाबले हुसन खूबसूरत परिंदे नमाश की जिनत बने रहे रंग मरंगे तोतों ने देखने वालों को अपने हुसन का दीवाना बना डाला गुलबग में सजील लाइफ स्टाइल एंड वडिंग एक्सपोर जर्क बर्क मल्बुसात हैंड मेड और मशिनरी जूनरी के स्टाल्स मेक अप और घ्रेलू सजावती सामान ने भी खूब रौनक बढ़ाई और निशात होटल गुलबग में बच्चों की वेंटर कलेक्चन मतारिफ रंगरंग फैशन शोर नन्ने मॉडल्स ने रैम पर अपनी अदाउं का जादू जगा है